हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और class12thphysics में अगला पार्ट लेकर आ चुका हूं, अति लघुत्तरीय और लघुत्तरीय जो दो अंक या तीन अंक में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एमपी बोर्ड के स्टूडेंट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो एनुअल एग्जाम 2022 है इसके लिए वीडियो बना रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आज का, कार्यफलन और देहली आवृत्ति से, से आप क्या समझते हैं, स्पष्ट कीजिए। कार्यफलन क्या कहलाता है, जिसे हम देहली ऊर्जा कहते हैं प्यारे बच्चों, ठीक है। ये देहली है, ठीक है, ये देहली है, ठीक है, देहली ऊर्जा। थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। जैसे हमारे पास एक धातु है प्यारे बच्चों, और इस धातु से हम इलेक्ट्रॉन निकालना चाहते हैं तो कुछ ना कुछ एनर्जी की आवश्यकता होगी। इस धातु से इलेक्ट्रॉन यदि हम निकालना चाहते हैं तो कुछ ना कुछ एनर्जी की आवश्यकता होगी। तो जो एनर्जी की आवश्यकता होती है उसी को कहते हैं उसकी देहली ऊर्जा। मतलब एक निश्चित न्यूनतम ऊर्जा, जिस ऊर्जा से कम ऊर्जा होने पर धातु अपने इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित नहीं कर सकता, उसे हम कहते हैं देहली ऊर्जा या कार्यफलन। अर्थात किसी धातु के अंदर से, इस धातु, ये, ये जो आपका धातु है, इस धातु से हम मुक्त इलेक्ट्रॉन को निकालना चाहते हैं, ठीक है, इसके तल से निकालना चाहते हैं, इस धातु से निकालना चाहते हैं, तो इसके निकालने के लिए जो हमें ऊर्जा का व्यय करना पड़ेगा, जो ऊर्जा हमें लगेगी, उसी को कहते हैं हम कार्यफलन। अर्थात कार्य करने के लिए जो एनर्जी दी जाती है उसे कार्यफलन। अब यहाँ इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए कुछ ना कुछ तो कार्य करना पड़ेगा। ये धातु है, धातु की सतह से हम इलेक्ट्रॉन निकालना चाहें या धातु से इलेक्ट्रॉन निकालना चाहें तो इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कुछ ना कुछ ऊर्जा व्यय करनी होगी। तो जो ऊर्जा व्यय होती है उसे कहते हैं देहली ऊर्जा या कार्यफलन। ओके, देहली ऊर्जा हर जगह आप लोग इसको देख लें, देहली ऊर्जा है, दहेली नहीं है, लिखने में थोड़ा सा मिस है, ठीक। चलिए, तो, जो आपका कार्यफलन होता है इसे फाई से दर्शाते हैं। जो कार्यफलन का ऊर्जा एच न्यू के बराबर होता है, एच न्यू बराबर एच सी अपान, यहाँ न्यू बराबर सी अपान लैम्डा होता है, तो कोई दिक्कत नहीं। आपसे यदि परिभा-, परिभाषा पूछा गया तो आप परिभाषा बस लिखेंगे कि किसी धातु के अंदर से मुक्त इलेक्ट्रॉन को तल तक लाने या इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जो ऊर्जा व्यय होती है उसे धातु का कार्यफलन कहते हैं। सिंपल है। इसके बाद देहली आवृत्ति की बात करें, देहली आवृत्ति किसे कहते हैं प्यारे बच्चों? किसी धातु तल के लिए आपतित प्रकाश की वह न्यूनतम आवृत्ति जिससे कम आवृत्ति के प्रकाश से उस धातु के तल से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित नहीं होते, चाहे प्रकाश की तीव्रता कुछ भी हो, उसे देहली आवृत्ति। जिस प्रकार से कहने का मतलब हम, अ, किसी धातु से इलेक्ट्रॉन मुक्त कराना चाहते हैं तो एक निश्चित ऊर्जा की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार से एक निश्चित आवृत्ति की आवश्यकता होती है। आवृत्ति क्या है? जैसे प्रकाश किरणें किसी सतह पर आपतित हो रही है तो प्रति सेकंड उसका कंपन क्या है, प्रति सेकंड उसका कंपन क्या है, उस कंपन को ही उसकी कहते हैं आवृत्ति। कंपन को ही कहते हैं आवृत्ति। जिसे एक बार कोई, अ, तरंग मान लीजिए श्रृंग और गर्त के रूप में चलती है, ठीक है, तो इकाई समय में कितने बार वो कंपन कर रही होती है, क्या इकाई समय में कितने बार वह कंपन कर रही होती है उसे कहते हैं, उसकी देहली, सॉरी उसकी आवृत्ति कहते हैं। और एक निश्चित आवृत्ति से कम आवृत्ति पर इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित नहीं होता, चाहे उसकी तीव्रता कुछ भी हो। प्रकाश, जैसे प्रकाश आ रही है, जैसे किसी धातु की सतह पर प्रकाश आई, प्रकाश टकराई पर बच्चों, प्रकाश के आपतित होने से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगता है। ये डिपेंड करता है प्रकाश की आवृत्ति पर। यदि आवृत्ति ज्यादा है तो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन ज्यादा होगा, आवृत्ति कम है तो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन कम होगा। तो जितनी, जितनी तीव्रता से उतना फर्क नहीं पड़ता, आवृत्ति होना चाहिए, आवृत्ति पर मुख्य रूप से डिपेंड करता है। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या कीजिए। प्रकाश विद्युत प्रभाव वही है जैसे हमारे पास एक धातु है, पराबैंगनी किरणें या उससे कम तरंगदैर्ध्य की दृश्य प्रकाश डाल दें, दृश्य प्रकाश आपतित करा दें, तो उसकी सतह से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगती है। इस घटना को प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। जैसे एक बच्चा को आप मार दो, बच्चा रोने लगता है, उसी प्रकार से धातु है, धातु की सतह पर प्रकाश किरणें आपतित करा दें तो उसके सतह से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं। यह जो घटना है प्रकाश विद्युत प्रभाव कहलाता है। मैं इसलिए पूरा लिख कर समझा रहा हूं ताकि आप लोगों को डाउट ना हो कि सर आप क्वेश्चन दे रहे हो, आंसर तो हमें मिल ही नहीं रहा, हम क्या करें। तो इसलिए आपको प्रॉब्लम ना हो, इसलिए पूरे प्रश्न के साथ साथ उत्तर भी साथ में समझा भी दे रहा हूं। आपके पास वक्त यदि आप समझ लेते हो तो आपको रटना भी नहीं पड़ेगा। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव किसे कहते हैं? किसी धातु की सतह पर प्रकाश किरणें जब आपतित होती है तो उसकी सतह से प्रकाश के, के आपतित हो, आपतित होने से उसके सतह से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगती है। यह जो घटना है प्रकाश विद्युत प्रभाव कहलाती है। यानी सतह पर प्रकाश किरणें आपतित हुई, लेकिन आवृत्ति निश्चित होनी चाहिए, देहली आवृत्ति से कम उसकी आवृत्ति नहीं होनी चाहिए। कोई भी प्रकाश किरण किसी धातु की सतह पर आपतित हो रही है तो देहली आवृत्ति से उसकी कम आवृत्ति नहीं होनी चाहिए। इतना आप लोग नोट डाउन कर लो। ठीक, चलिए विकिरण की द्वैती प्रकृति को स्पष्ट कीजिए। विकिरण कुछ परिघटनाओं में तरंग की तरह व्यवहार करता है और कहीं कण की तरह व्यवहार करता है। विकिरण की इस प्रकृति को ही विकिरण की द्वैती प्रकृति कहते हैं। मतलब जो विकिरण दो प्रकार का, एक तरंग और एक कण, एक तरंग और एक कण, यही है द्वैती प्रकृति। दो प्रकार से व्यवहार दर्शाता है, दो तरह के व्यवहार दर्शाता है। एक तो आपकी तरंग प्रकृति, ये तरंग, ठीक है, तरंग प्रकृति, तरंग व्यवहार, और दूसरा प्यारे बच्चों, ठीक है, आपका कण, सॉरी तरंग यहाँ पे लिखा था, यह ठीक है, तरंग की तरह ही है, सही है, चलो ठीक है। तो विकिरण कुछ परिघटनाओं में तरंग की तरह है और कुछ परिघटनाओं में कण की तरह व्यवहार दर्शाती है, इसे ही कहते हैं विकिरण की द्वैती प्रकृति। अगला क्वेश्चन है हमारा भैया, वायु का बुलबुला है, वायु का बुलबुला जल में किस प्रकार से व्यवहार करता है, क्यों और कैसे, समझ रहे ना। तो आप लोग देखते हैं कि जो आपका वायु का बुलबुला बनता है वो गोला होता है, गोला होता है, उभरा हुआ, जैसे उसके मध्य भाग से ले लें तो दोनों जो तल है उभरा हुआ होता है, और उभरा हुआ किसका होता है, उत्तल लेंस का, सिंपल है। तो जो वायु का बुलबुला है जल में उत्तल लेंस की तरह व्यवहार करता है क्योंकि इसके दोनों तल उभरे हुए होते हैं।
आप लोग पानी में कभी भी वायु का बुलबुला देखना, बिल्कुल गोला रहेगा, दोनों तल उभरा हुआ नजर आएगा। और जब उभरा हुआ नजर आया तो ये किस प्रकार से उत्तल लेंस की भांति व्यवहार दर्शाता है। लेंस के लिए संयुग्मी फोकस को परिभाषित कीजिए। देखो भाई, उन दो बिंदुओं को जिनमें से किसी एक बिंदु पर रखी वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब दूसरे बिंदु पर बनता है, संयुग्मी फोकस कहते हैं। दो बिंदु हैं, जैसे हमारे पास मान लीजिए लेंस है, थोड़ा यहां पर समझें, एक लेंस है प्यारे बच्चों, एक फोकस इधर है F1, इसका F2। यदि यहां पर वस्तु रखें तो प्रतिबिंब यहां पर बने, ठीक है, समझ रहे हैं, प्रतिबिंब कहां पर बने, ये F2 पर बने। और यदि इसके अपोजिट, यदि ये अपोजिट इसकी यहां पर वस्तु रख दें तो प्रतिबिंब फिर यहां पर बने, ठीक है, प्रतिबिंब कहां पर बने, ऐसा। तो ये दोनों जो है संयुग्मी फोकस कहलाते हैं। मतलब ये जो दो फोकस हैं, संयुग्मी फोकस कब कहलाएंगे, जब इन आ, फोकस बिंदु पर हम कहीं भी प्रतिबिंब रख दें तो वो, जैसे हम प्रथम फोकस पर रख दें तो प्रतिबिंब दूसरे फोकस पर बने, मतलब एक निश्चित दो बिंदु किन्हीं बिंदुओं पर वस्तु को रख दें, एक बिंदु पर रखेंगे तो प्रतिबिंब उसका दूसरे बिंदु पर बने, तो वो जो दोनों बिंदु है वो फोकस बिंदु कहलाएंगे। कुछ समझ में आया क्या कहा मैंने? संयुग्मी फोकस, संयुग्मी मतलब साथ साथ भैया एक दूसरे पर डिपेंड। हम यदि अपने पर वस्तु रखते हैं तो तुम्हारे ऊपर प्रतिबिंब बनेगा, और यदि तुम्हारे ऊपर रख रहे हैं तो अपने ऊपर प्रतिबिंब बनेगा। सिंपल है। संयुग्मी फोकस किसे कहेंगे, समझ में आया? उन दो बिंदुओं को जिनमें किसी एक बिंदु पर रखी वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब दूसरे बिंदु पर बनता है, संयुग्मी फोकस कहलाता है। आगे देखो, खतरे के सिग्नल लाल रंग के होते हैं क्यों, बताओ जरा, खतरे के सिग्नल लाल रंग के होते हैं क्यों? तो आपको पता भैया, सिग्नल हम उसी का ज्यादा प्रयोग करेंगे जो फैले नहीं, और फैलेगा कौन? जिसका तरंगदैर्ध्य क्या होता है, अधिक होता है। नहीं, फैलेगा कौन? जिसका तरंगदैर्ध्य कम होता है वो ज्यादा फैलेगा। तरंगदैर्ध्य जिसका अधिक होता है वो कम फैलता है। तरंगदैर्घ्य जिसका जितना अधिक होगा प्रकीर्णन उतना ही कम होगा, फैलाव उतना ही कम होगा। तो लाल रंग का तरंगदैर्घ्य सबसे ज्यादा होता है, इसका प्रकीर्णन भी सबसे कम होता है, कम फैलता है, और दूर तक सिग्नल हम देख सकते हैं, दूर तक सिग्नल को भेजा जा सकता है। जैसे मान लो खतरे का सिग्नल है भैया, तो दूर से देखा जाए ना, पता चला तुम आप सफेद रंग का कर दो, वहीं पे फैल गया, दूर से दिखाई नहीं दे रहा। अब जब लाल रंग का होता है, ट्रेन आ रही होती दो किलोमीटर से सीधी ट्रेन आ रही, दो किलोमीटर से दिख गया भैया लाल जल रहा है, खतरे का है, मतलब आपको गाड़ी रोकना है, समझ। ऐसे में दुर्घटनाग्रस्त नहीं हो पाती। तो खतरे के सिग्नल को हमेशा लाल रंग का प्रयोग करते हैं। आप लोग देखो लाल जल गया मतलब स्टॉप, रुक जाना है हमेशा। इसका कारण केवल एक ही है, क्योंकि इसका तरंगदैर्ध्य सबसे ज्यादा होता है, और तरंगदैर्घ्य सबसे ज्यादा होता है। तरंगदैर्घ्य का मतलब क्या भैया, थोड़ा मैं आपको समझा देना चाहता हूं, यहां पर समझिएगा। जिससे कोई तरंग ऐसे चल रही है, ऐसे ऐसे, तो दो श्रृंग या दो गर्त के बीच की तरंग दैर्ध्य है। अब कोई तरंग ऐसे चल रही है, ये लो इतनी दूर, अब भैया यहाँ से यहाँ तक ये तरंग दैर्ध्य, अब ये बार बार वहीं वहीं पे कंपन कर रहा है, ज्यादा फैल रहा है, फैल गया। अब ये बहुत लंबी दूरी के बाद श्रृंग गर्त बना रहा, मतलब वो एकदम सीधा सपाट जा रहा है, ये ज्यादा नहीं फैलेगा क्योंकि एकदम तीव्रता के साथ जाएगा। और ये भैया वहीं वहीं पे आवृत्ति कंपन कर रहा है, वहीं वहीं पे कंपन कर रहा है, श्रृंग गर्त श्रृंग गर्त श्रृंग गर्त, वहीं वहीं पे कंपन कर रहा है, तो फिर इसका फैलाव हो जाएगा। तो तरंग दैर्ध्य जिसका ज्यादा होता है उतना ही कम फैलता है। ऐसे ही लाल कलर है, लाल का तरंग दैर्ध्य क्या होता है, सबसे ज्यादा होता है, इस कारण से इसका प्रकीर्णन भी कम होता है। प्रकीर्णन मतलब फैलना, प्रकाश का फैलना, कम प्रकाश फैलता है इसलिए दूर तक पहुंच जाता है, इसलिए खतरे का सिग्नल लाल रंग का होता है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखो, निरोध विभव को परिभाषित कीजिए। संतब्ध संग्राहक प्लेट का वह ऋणात्मक विभव जिस पर प्रकाश विद्युत धारा का मान शून्य होता है उसे निरोधी विभव या संतप्त विभव कहते हैं। निरोधी विभव यहाँ पर लिख लेना, यही तो दिक्कत होती है, कभी-कभी लिखने में मिस हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं। निरोधी विभव संतप्त विभव को परिभाषित करना है तो संग्राहक प्लेट, ठीक है, क्या संग्राहक प्लेट का वह ऋणात्मक विभव जिस पर प्रकाश विद्युत धारा का मान शून्य होता है उसे निरोधी विभव या संतप्त विभव कहते हैं। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका व्यतिकरण और विवर्तन में अंतर। लो भैया आया है क्वेश्चन आया है, प्लीज आप लोग तैयार कर लेना और टेलीग्राम में मैं शेयर कर दूंगा इसका फोटो, आप टेलीग्राम ज्वाइन करना ना भूलें, प्लीज टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना भाई साहब। चलो व्यतिकरण विवर्तन, व्यतिकरण विवर्तन में इस घटना के लिए दो स्लिटों का होना आवश्यक होता है व्यतिकरण के लिए, और विवर्तन यह है एक ही, यह एक ही लिए के विभिन्न भागों के लिए होने वाली घटना है। तो यहां पर आप लिखोगे एक ही स्लिट, क्या स्लिट, ये है आपका स्लिट, यहां पर लिख दो स्लिट, ठीक है, एक ही स्लिट के विभिन्न भागों से होने वाली घटना है, ठीक। तो ये जो व्यतिकरण है दो स्लिटों का होना अनिवार्य है इसके लिए, विवर्तन के लिए एक ही स्लिट का होना अनिवार्य है, मतलब एक ही स्लिट से होने वाली घटना है, ठीक। इसमें सभी दीप्त बैंडों की तीव्रता एक समान होती है, जबकि इसमें केंद्रीय, केंद्रीय उच्चिष्ट की तीव्रता अधिकतम और आने वाली क्रमिक द्वितीयक उच्चिष्ट पर तीव्रता कम हो जाती है। मतलब केंद्रीय का ज्यादा होता है विवर्तन और मध्य भाग मतलब आजू बाजू का जो होता है वो कम होता है, तीव्रता कम हो जाती है। एक ही व्यतिकरण प्रतिरूप पर प्राप्त होने वाले सभी फ्रिंजों की चौड़ाई बराबर होती है, जबकि इसमें केंद्रीय उच्चिष्ट की चौड़ाई अधिकतम तथा अन्य द्वितीयक उच्चिष्टों की चौड़ाई घटती जाती है। अब जब आप इसका व्यंजक पढ़ोगे तभी ये समझ में आएगा भैया कि केंद्रीय उच्च-, उच्चिष्ट की चौड़ाई कैसे अधिक होती है, कम होती है। अभी फिलहाल आप इसका आंसर लिख लो, ठीक है।
फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम, ये लो दो अंक का क्वेश्चन आ सकता है। फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार बाएं हाथ की तर्जनी, मध्यमा और अंगूठा को इस प्रकार फैलाओ कि ये तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत हो। लंबवत उंगली दिखाऊं ऐसा, ये तीनों एक, एक दूसरे के परस्पर क्या हो, लंबवत हो। अब यदि तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, मध्यमा चालक की प्रवाहित धारा की दिशा को प्रदर्शित करे तो अंगूठा चालक के गति की दिशा को अथवा चालक पर आरोपित बल की दिशा को प्रदर्शित करेगा। अब अपने बाएं हाथ के तीनों उंगलियां आप तर्जनी ले लेना, मध्यमा और अंगूठा। लगातार अंगूठा के बाद आपका तर्जनी आता है, तर्जनी के बाद आता है मध्यमा, मध्यमा मतलब बीच वाले भाग। इस प्रकार फैलाना कि परस्पर क्या हो, लंबवत हो। तब तर्जनी आपका चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, मध्यमा आपका चालक में प्रवाहित विद्युत धारा की दिशा को प्रदर्शित करेगा, तो जो अंगूठा है चालक की गति की दिशा को प्रदर्शित करेगा। ठीक, तो ये आपका आखिरी क्वेश्चन था और आज इतना ही। मेरा टारगेट रहता है कि आपको क्वेश्चन प्रोवाइड करूं, आप लोग पढ़ते रहो, साथ में कुछ चीज समझा भी देता हूं ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके। और ऐसे मैं वीडियो लाता रहूंगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें, शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।